बेटा बोला, माँ, मैं भी तालाब में तैरना चाहता हूँ। माँ बोली, नहीं बेटा, डूब जाओगे। बेटा बोला, लेकिन पापा तो घंटे भर से तालाब में तैर रहे हैं। माँ बोली, बेटा, तुम्हारे पापा का बीमा हो चुका है। हरियाणा की महिलाओं को अंग्रेजी सिखाने के लिए एक टीचर आई। इनको A for apple, B for boy तो समझाना आसान नहीं था, इसलिए नया तरीका निकाला गया। ए फॉर अमर की बहू, बी फॉर बबलू की बहू, सी फॉर चंदर की बहू। डब्लू को देखकर ताई कंफ्यूज हो गई और बोली, दिखे तो ये मदन की बहू से, पर टांगा ना ऊपर क्यों करके पड़ी से? लड़का बोला, क्या तुम मुझसे प्यार करती हो? लड़की बोली, नहीं। लड़का बोला, तो अपनी सहेली से पूछ लो एक बार, शायद वो करती हो थोड़ा बहुत। रमेश और सुरेश दोनों संगीता को पसंद करते थे और उससे विवाह करना चाहते थे। संगीता दुविधा में थी कि किसको चुने। वह एक मुनि के पास जाकर पूछती है, हे मुनिवर, रमेश और सुरेश दोनों मुझे पसंद करते हैं और शादी करना चाहते हैं, आप ही बताएं कि कौन भाग्यशाली रहेगा। मुनिवर थोड़ी देर गणना करने के पश्चात बोले, रमेश अधिक भाग्यशाली है, तुम्हारा विवाह सुरेश से होगा। अमिताभ बच्चन और प्राण साहब बस स्टॉप पर खड़े थे। बस आई, प्राण साहब बस में चढ़ गए, लेकिन अमिताभ नहीं चढ़े, क्योंकि बस पर लिखा था, रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाई पर बचन न जाई। एक नवविवाहिता को अंग्रेजी सीखने का शौक चढ़ा तो पड़ोस के एक मास्टर साहब से अंग्रेजी सीखने लगी। मास्टर साहब ने पहले ही दिन बता दिया था कि अपनी बोलचाल में अधिक से अधिक अंग्रेजी का इस्तेमाल करो तो अंग्रेजी जल्दी सीख जाओगी। एक दिन जब पत्नी थोड़ा देर से घर पहुंची तो पति ने झल्लाकर पूछ लिया, अभी तक क्या कर रही थी? पत्नी ने कहा, अरे गुस्सा क्यों होते हो? ऐसे लिखने के बाद मास्टर साहब से करप्शन कराने चली गई थी।